आपको तो पता ही है परम मामू का वह एक से एक्सपेंसिफ चीज़े लाते हैं आपके लिए सब खतम हो गया, सब बर्बाद हो गया क्योंकि मेली जॉब चली गई है अब रहो एक गरीब और बेरोजगार आदमी के साथ परम परम मैं तंगा चुआ हैं तुम्हारे परम से, बुझे नहीं देखना तुम्हारे परम मामू का कोई भी टॉय अब तुम ऐसा करो अपने भाई को फोन करो कि डाइवर बहसे तुम्हा यहां से लेकर जाए पापा कि अहुआ है it मेरनी Felix को डिले नहीं पूरी अब यह कोई मतलब नहीं हो लो यह मेरा घर है मैं यहीं रोंगी मैं कहीं नहीं जाओंगी चाहे जो भी सिच्वेशन हो हम संभाल लेंगे अब बस दर्वाजा खोलो पापा अब भी तो फोलो पार्टी पे जा रहेंगे अचाहे गाप मुझे किसी पार्टी में नहीं जाना तुम आओ अपनी मम्मी के साथ और बुलाओ अपने परम ममू को रम्नीक र पापा अब नहीं जाओंगे तो हम भी नहीं जाएंगे पापा दर्वाजा के पूल दू पापा रमीक मेरी बातो सुनो ना मेरी बातो सुनो मुझे कोई बात नहीं सुनी कौन था बेटा ममा परमानों का ड्राइवर था वो यह देखी करा आए उन्होंने मिझाई विजवाई होगी मैं अभी परम को कॉल करती हूँ हलो परम तेरा ड्राइवर आया था समान देकर गया है दिदी आप पहले यह बताओ कि कर आप आए जो नहीं वह वह परम आचली क्या दिदी आपके बेरा पाटी इतनी अधूरी सी लग रही थी वो ना मेरे सर में दर्द हो रहा था तो मैं दवाई लेकर सो गई अच्छा अ चलो अच्छा है अच्छा सुनो आपके और बच्चों के लिए कुछ पैसे बिज्वाए हैं और मिठाई भी अच्छा ठीक है अनान्या अजी मामा बेट बेटा मामू ने कितने सारे स्वीट हमारे लिए ब्लेते हैं इते सुन्दर चॉक्लेट इस बुरे वक्त में हमारे थोड़े काम ही आ जाएंगे कोई जरूरत नहीं है हमें इन पैसों की जाओ ये पैसे भी वापस करो और ये मिठाईया भी अपने मामू परम मामू को वापस करो प्यार से नहीं उसने हमारे उपर दया की है हमेशा की तरह मुझे नीचा दिखाने की कोशिच करी है देखो पुनी मैं तुमको प्यार से समझा रहा हूँ कि अभी के अभी अपने भाई को फोन करो और ये सारी मिठाईया और ये पैसे वापस करके आओ तो हर बात का उल्टा मतलब क्यों निकाल रहे हो रमी मैं उल्टा मतलब निकाल रहा हूँ तुम और तुम्हारा परिवार मेरी बरबादी का तमाशा बना रहे हो मैंने बोला है अभी के अभी ये पैसे उसको वापस करो और ये सारी की सारी मिठाई भी उसको वापस करो अब जोब क्या करों अगर परम को ये पैसे वापस करती हूँ तो वो बुरा मान जाएगा ऐसा करती हूँ इनको रख लेती हूँ और रमनीक को नहीं बताऊंगी और ये मिठाई किसी को दे देती हूँ कैसे दिन आ गए है माईका और ससुराल दोनों को खुश रखने के चकर में मैं पिस्ती जा रही हूँ अरे भाई मौ्टी मौ्टी भाई जल्दी कुछ करना यार भाई मेरे को नौकरी की बहुत सक्ट जरूदह ये कब तक मैं ऐसे घर खाली बैठा रहूँगा यार् प्लीज भाई प्लीज जल्दी कुछ कर यार पापा आज हमें मॉल ले चलो न अरे नहीं बाबा मैं मॉल नहीं ले की जा सकता पापा प्लीज ले जाओ न बेटा नहीं अभी मेरा मूड बहुत खराब है मैं नहीं ले की जा सकता प्लीज पापा आज जी प्लीज पापा ले चलो न मैंने बोलाना नहीं मतलब नहीं जाओ यहां से हेलो परम मामू हेलो मेरी बेटी कैसी है ठीक ही हूँ अरे क्या हो गया आज चुट्टी है पर पापा मॉली नहीं लेके जारे हमारा बहुत मन कर रहा है मॉल जाने का अरे बस इतनी से मार ऐसा किरो आदे गंटे में तैयार हो जाओ मैं तुम तीनों को पिक करूँगा और फिर हम सारे मॉल जाएंगे सच में हाँ जी बेटा सच में मेरी बेटी कोई बात कहे और मैं पूरी ना करूँ ऐसा हो सकता है क्या थांक्यू मामू अब जल्दी से रेडी हो जाओ और शनाया और सियान को भी बोल जो हाँ जी ठीक है मामा हमारी परमामू से बात हो चुकी है परमामू अपने ड्राइफर बेज़े और फिर हम उनके सब मॉल जाएंगे अरे बहुत अच्छी बात है बेटा जाओ बिल्कुल मामू के साथ मॉल ओकर आओ पापा भी घर पे नहीं है वो ना मॉंटी अंकल के साथ कहीं गए है ले अच्छी अब ही तक नहीं आए रमनी के आने का भी ताइम हो गया है क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं बस बच्चे रमनी के आने से पहले आ जाएंगे लगता है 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 नहीं, नहीं, आजू आप तो मॉंटी के साथ गए थे ना, जो आपका पता करने तो कोई बात बनी? अरे नहीं, बाबावी, कोई बात नहीं बनी अच्छा मैं देख थी अरे नहीं, तुम रुको, मैं देख रहा हूं तुम लोग कहा गए थे? परा मामू के साथ मॉल ये, बहुत मज़ा आया अच्छा, तो अब पती गरीब हो गया है तो मामू, परा मामू इन सब का खर्चा उठा रहा है अरे नहीं, रम्मी, वो तो ऐसे ही बच्चों को बस गुमाने लेगया था ऐसे वैसे कुछ नहीं, तुम ही ने कहा होगा कि अब हम गरीब हो गए है, बच्चों को मॉल गुमाना अब गलत समझ रहे हो ने, मीक अभी कैसी बते कर रहे हैं गलत समझ रहा हूं, तो क्यों वो ले गया है इंको मॉल गुमाने इतना खर्चा करने पापा वो तो बस, बस, मुझे कोई सफाई नहीं सुननी, और तुनी तुम एक बात कान खुल कर सुन लो, बहुत बेस्टी कर वाली मैंने, अब तुम्हें अपने माइके और ससुरार में से किसी एक को चुलना होगा यहाँ तैंक यू सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए, स्केरी टीचर 3D इन रियल लाइफ, प्रैंच ओन मिस्स्टी, वीडियो हो चुका है लाइफ हमारे चैनल आरेस 1313 व्लोग्स पे काइट, मुझे तो पोहाँ मजा आया, मुझे बिल्कुल मजाने आया, हमने तब्स्टी को माना भी इन फिर लीडियो लेडियो है